क्या आपकी शादी होने वाली है या फिर आपके घर में कोई शादी है तो ये video स्पेशल आपके लिए है। आज हम देने वाले हैं आपको कुछ tips ताकि आपकी स्किन पर नेचुरल ग्लो आए, जो कि शादी के कुछ दिन बाद तक भी टिका रहे। सो स्टार्ट करते हैं हमारी video. तो फर्स्ट टिप है मॉइस्चराइज योर बॉडी। अपनी बॉडी को अच्छे से मॉइस्चराइज करना है ताकि उसमें जो नमी है वो बरकरार रहे। हमारी बॉडी थोड़ी नमी होगी तो ज़्यादा ग्लो करेगी, तो हमें अपनी बॉडी को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना है। कोई भी आप अपना मॉइस्चराइज़र ले लीजिए, उससे अपनी बॉडी को मॉइस्चराइज़ करना है। सेकंड आता है कि अपने लिप्स को नहीं भूलना, उसको ज़रूर से ज़रूर मॉइस्चराइज़ करना है। सोने से पहले लिप बाम लगाना मस्ट है आपके लिए, अगर आप अपने लिप्स को सॉफ्ट एंड ग्लोसी बनाना चाहते हैं। थर्ड बात करते हैं drink a lot of water. अगर आप पानी पीते हैं तो आपकी स्किन का कोई भी मुकाबला नहीं है, इतना ग्लो आएगा जो नेचुरल ग्लो होता है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। पानी से माना कि सर्दी है बट आपको मिनिमम क्वांटिटी ऑफ वाटर ज़रूर लेना चाहिए। पानी पीने से हमारी स्किन पर बहुत अच्छा ग्लो आता है, तो आपको पानी ज़रूर पीना है, गर्मी हो या सर्दी हो। उसके बाद आप एलोवेरा अपने फेस और बॉडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेश एलोवेरा। उससे हमारी बॉडी है जो अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाती है और जो अनइवन स्किन है हमारी वो दूर हो जाती है। उसके बाद आता है कि आप फ्रेश एलोवेरा को अपने बालों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी आप हेयर मास्क बनाइए एलोवेरा से और उसको वीक में दो से तीन बार अपने हेयर पे ज़रूर लगाइए, बहुत ज़्यादा आपके बालों पे इफ़ेक्ट होगा इस चीज़ का। उसके बाद आपको जूस ज़रूर से ज़रूर पीना है। अच्छा रहेगा अगर आप कैरेट का जूस पिएँ, क्योंकि गाजर में जो न्यूट्रिशन होते हैं वो हमारी स्किन पे ग्लो लाने के बहुत बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो गाजर का जूस आपको दिन में एक बार ज़रूर पीना है। ये कुछ tips हैं, आप इनको follow ज़रूर करिए। खाने का खास कर ध्यान रखना है, आपको सैलेड डेली खाना है, जो भी आपका फेवरेट हो वो वाला खाइए, ऑयल फ्री रखिए ताकि अपनी डाइट का बहुत प्रॉपर ध्यान रखना है आपको। उसके बाद जंक फूड को हमें अवॉइड करना है। जंक फूड को अवॉइड करना है माना थोड़ा मुश्किल है बट करना तो पड़ेगा, क्योंकि जंक फूड थोड़ा ऑयली होता है जिससे कि हमारी स्किन पे पिंपल और बहुत तरह की प्रॉब्लम हो जाती हैं, वेट थोड़ा बढ़ जाता है इससे, तो इसको थोड़ा सा आप अवॉइड कीजिए जंक फूड को। उसके बाद आता है अगर आप कोई भी फेस वॉश यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ध्यान से देखिए कि वो स्किन ब्राइटनिंग फेस वॉश हो, ताकि आपकी स्किन पे एक अच्छा सा ब्राइटनेस लेके आए। कोई भी आप फेस वॉश जो आपकी स्किन को सूट करता है वो आप यूज़ कीजिए स्पेशल वाइटनिंग के लिए। अपनी फुल बॉडी को कवर रखना है, अच्छा है अब सर्दियां भी हैं तो अपनी फुल बॉडी को कवर रखना है, अपने हैंड को, अपने फुट को, अपने फेस को अच्छे से कवर करना है। अगर आप tobebride हैं तो स्पेशली आपके लिए है ये। अपनी बॉडी को अच्छे से कवर रखिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा डस्ट हमारे बॉडी में ना जा सके, हमारे फेस पे डस्ट ना हो, तो अपनी बॉडी को कवर रखिए। उसके बाद special care of your hand, अपने हाथों की सबसे ज़्यादा केयर अलग से कोई भी आप हैंड केयर क्रीम ले लीजिए, अपनी बॉडी मॉइस्चराइज़र वाली क्रीम नहीं, अलग से कोई स्पेशल हैंड के लिए आती है क्रीम, वो आप यूज़ कीजिए अपने हैंड को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। उसके बाद अगर आपको भी स्वेटिंग स्मेल की प्रॉब्लम है तो आप अपने नहाने के पानी में, अपने बाथ टब में थोड़ा सा लेमन जूस डाल सकती हैं या फिर रोज़ वाटर डाल सकती हैं। अगर रोज़ वाटर नहीं है तो गुलाब की जो पत्तियां होती हैं फ्रेश गुलाब की, वो डाल सकती हैं। ऐसा करने से हमारी बॉडी से नेचुरल स्मेल आती है जो कि बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद है आप स्क्रब के लिए टमाटो यूज़ कर सकते हैं। टमाटो में बहुत ज़्यादा ऐसे गुण होते हैं जो हमारी स्किन को अनइवन होने से बचाते हैं, तो आप हफ्ते में दो बार टमाटो स्क्रब ज़रूर कीजिए। स्किन और हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल। नेक्स्ट आता है विटामिन ई के कैप्सूल। ये आपको ईज़िली किसी केमिस्ट के पास मिल जाएंगे, बहुत ही सस्ते होते हैं। आपको इसको स्किन पे अगर कोई मास्क बना रहे हो तो लगाना है, अपने हेयर पे इसको लगाना है, और कुछ भी नहीं कर सकते तो इसको आप सीधा खा सकते हो। बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे होते हैं विटामिन ई कैप्सूल के। नेक्स्ट टिप है जो सबको पता है बट हम मानते नहीं हैं कि हमें बहुत ज़्यादा ऑन स्क्रीन नहीं रहना है, इससे हमारी आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाते हैं। नेक्स्ट ये आपको दूध लेना है, तो अगर आप दूध बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल लीजिए। उसके बाद हल्की सी हल्दी डाल लीजिए। हल्दी आप तीन दो तीन दिन में एक बार ले सकते हैं ताकि कभी अपने फेस पे पिंपल ना हो जाए। उसके बाद आपको फ्रूट खाने हैं न्यूट्रिशन के लिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्किन पे ग्लो आए। एक एप्पल आपको डेली लेना है और जो भी आपको फ्रूट पसंद है, जो भी आप हर फ्रूट आप खा सकते हैं। इससे आपको एक्स्ट्रा प्रोटीन न्यूट्रिशन मिलेगा फ्रूट से। नेक्स्ट, स्टे हैप्पी, खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिविटी होती है जो हमारी हैप्पीनेस अंदर से आती है तो वो हमारे चेहरे पर साफ झलकती है, उससे एक अच्छा सा ग्लो आता है। तो आपको खुश रहना है, कुछ भी हो जाए आपको खुश रहना है, पॉजिटिव रहना है। सो गाइज ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो please like share and subscribe my channel. Thank you so much, bye bye.